Welcome back to my YouTube channel. मैं अंजू। फ्रेंड्स, यहाँ हम हेयर हेना बना रहे हैं। इसका पेस्ट तैयार करने के लिए मैंने एक गिलास पानी लिया है और उसमें चार लौंग डाली हैं, चाय पत्ती डाल दी है एक चम्मच, और यहाँ कद्दूकस किया हुआ चुकंदर लिया है। इसको अच्छे से हम बॉयल आने देंगे लगभग चार से पाँच मिनट स्लो फ्लेम पर। और यहाँ मैंने एक लोहे की कढ़ाई में मेहंदी ली है और लिया है मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कलौंजी का पाउडर और एक चम्मच या डेढ़ चम्मच के करीब हम यहाँ कॉफ़ी पाउडर ले लेंगे। और थोड़ा सा जब वो पानी हमने बॉईल किया है वो गुनगुना रह जाएगा, फिर इसमें हम पेस्ट में अच्छे से मिला लेंगे, इस पाउडर में पेस्ट बना लेंगे। इस तरह से मेहंदी लगाने से फ्रेंड्स आपके बाल एकदम मुलायम हो जाएंगे और काले हो जाएंगे और मजबूत भी होंगे जड़ों से, झड़ रहे हैं तो झड़ना बंद हो जाएंगे। और फ्रेंड्स बहुत सिल्की स्मूथ रहेंगे बाल। तो आप इस पेस्ट को पंद्रह दिन में एक बार लगा सकती हैं अपने बालों में और लगभग तीन घंटे के लिए आप इसको लगा रहने दें। उसके बाद सादा पानी से बालों को हम धो लेंगे। इसमें आप मेथी पाउडर भी मिला सकती है। मेरी मेहंदी में पहले से ही काफ़ी चीज़ें मिक्स हुई थी, रेडीमेड मेहंदी थी तो ये पहले से इसमें मिली हुई थी, आई हुई थी, तो इसमें मैंने मेथी पाउडर अलग से नहीं डाला है। अच्छे से मेहंदी की सारी गांठें घुल जाने तक हम इसको मिलाते रहेंगे। और अपने देख लीजिए आपको कितना पतला रखना है, उसी के हिसाब से इसमें हम हल्का सा लास्ट में दो तीन चम्मच और पानी डालकर जो हमने बनाया था उसको और पॉली बैग से ढककर रख देंगे ओवरनाइट के लिए। अब हम इसको सुबह देखते हैं। चलिए अब दूसरा दिन हमने सुबह इसको खोल के देखा है। देखिए इसका कलर कितना चेंज हो गया है। कढ़ाई ने जितना भी आयरन था अपना रिलीज़ कर दिया है और मेहंदी में अच्छे से कलर देखिए कितना डार्क आ गया है। अब इसी से हमारे बाल काले होंगे और बहुत ही सिल्की स्मूथ होंगे। तो देखिए आप, इसमें मैंने थोड़ा सा दही मिला लिया था, दो तीन चम्मच, और एक नींबू का रस निचोड़ कर इसमें डाल दिया है। दही वाला फ्रेंड्स शूट नहीं हो पाया है तो बस वो मैं आपको बता रही हूँ कि इस स्पून से मैंने दो तीन चम्मच दही बालों को मैंने अच्छे से कोम कर लिया है और दो पार्ट्स में मैंने उसको डिवाइड कर लिया है इस तरीके से। और ज़रा भी इसमें उलझने ना रहें, अच्छे से आप कोम कर लें पहले। और देखिए वैसे आप ग्लव्स पहन के भी इस मेहंदी को लगा सकते हैं और बिना ग्लव्स के भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर बहुत ही सरल तरीके से, अगर आपके पास ग्लव्स नहीं है तो हम जो सब्जी वाली पॉली आती है हमारे पास, उसको पहनकर भी अच्छे से मेहंदी लगा सकते हैं और अपने हाथों को कलर होने से बचा सकते हैं। तो आज मैं उसी से ही आपको लगा कर दिखाऊँगी कि किस तरीके से बड़े ही आसानी से हम पॉली से भी यूज़ करके अपनी मेहंदी को हाथों पे, सॉरी बालों पे लगा सकते हैं। इस टाइम घर पे मैं अकेली हूँ तो बस इसीलिए मैंने खुद से ही अपनी ये नॉट बांधी है। फ्रेंड्स थोड़ा सा पेस्ट मुझे गाढ़ा लग रहा है तो जो रात वाला मेरा चुकंदर वाला पानी बचा हुआ है उसी को मैं इसमें मिक्स कर लूँगी। आपके पास ना हो तो हल्का सा गुनगुना करके आप पानी इसमें अपना पेस्ट को एडजस्ट कर सकते हैं, पतला कर सकते हैं थोड़ा सा। तो बस अपने बालों के अकॉर्डिंग मैंने इसको थोड़ा सा और पतला कर लिया है। फ्रेंड्स आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ आप लाइक कीजिएगा और शेयर करके मुझे बताइएगा आपने अगर इस तरीके की मेहंदी कभी लगाई है तो आपको क्या रिजल्ट मिले हैं और मैं इसमें और क्या-क्या मिला सकती थी, आप ये भी मुझे अपनी राय दे सकते हैं।
और फ्रेंड्स, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँगी आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स, थोड़े थोड़े बालों का पार्टीशन करते हुए हम मेहंदी को ऊपर से नीचे तक, यानी कि जड़ों से बिल्कुल टिप तक नीचे तक हम लगा लेंगे और उसको थोड़ा सा बन बनाते जाएंगे थोड़े थोड़े बालों को लेते हुए। और आराम से हम कोई डार्क कलर का हम कपड़ा पहन लेंगे जिससे कि मेहंदी हमारी गिरे ना। तो इस तरीके से पूरी मेहंदी अप्लाई करने के बाद जो सामने की साइड में जड़ों में जो मेहंदी के लिए जगह रह जाती है थोड़ी थोड़ी, अच्छे से उसको देख लें और कवर अप कर लें। तो बस मेहंदी लग गई, देखिए। और मेरे हाथ भी यहाँ गंदे नहीं हुए, आपको दिखाऊंगी मैं, आप देखिएगा। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, हाथ बिल्कुल साफ़ है। थोड़ी सी अगर मेहंदी लग भी जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है। जो नींबू आपने निचोड़ा था उसका छिलका को आप रगड़ लेंगे तो वो भी हमारी पूरी तरह से हट जाएगी। तो देखिए बस ऑलमोस्ट साफ़ ही हैं मेरे हाथ। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पर किचन रेसिपी, होम डेकोर और डीआईवाई वगैरह इस टाइप की वीडियो मैं अपलोड करती हूँ। आप मेरे वीडियो मेरे चैनल पे जाके देखिएगा। देखिए सारा तरफ से मेरी मेहंदी अच्छे से लग चुकी है। अब उसको हम तीन घंटे बाद वॉश करेंगे। तो मैंने सादा पानी से ही बालों को वॉश किया है और देखिए बाल इस तरीके से। अब एक पूरी रात के लिए हम अच्छे से ऑयलिंग करेंगे, मालिश करेंगे बालों में, फिर अगले दिन हम इस पर शैम्पू अप्लाई करेंगे। तो फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.